स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों अगर आप एक बार सिर्फ साढ़े नौ लाख रुपए निवेश करके अपने लिए चार हज़ार नौ सौ रुपये की हर महीने की इनकम शुरू करना चाहते हैं और आप अपने पैसे को भी बढ़ाना चाहते हैं, तो आज हम आपके लिए Mutual Funds की एक ऐसी स्कीम लेकर आए हैं जिसके अंदर आप एक बार पैसे निवेश करके लगातार तीस साल तक अपने लिए चार हज़ार नौ सौ रुपये की फिक्स्ड इनकम शुरू कर सकते हैं और यहाँ पर आप अपने साढ़े नौ लाख रुपए को भी बढ़ाकर करीब चार करोड़ इक्यासी लाख रुपए तक कर सकते हैं। दोस्तों Mutual Funds की ये स्कीम उन लोगों के लिए काफ़ी शानदार रहेगी जो अपने पैसे पर निवेश करके हर महीने की इनकम शुरू करना चाहते हैं और अपने पैसे को भी बढ़ाना चाहते हैं। वैसे जब हर महीने एक इनकम शुरू करने की बात आती है तो ज़्यादातर लोग अपने पैसे को post office M I S scheme, bank unit deposit scheme या फिर एल आई सी की स्कीम में पैसे को निवेश करते हैं, लेकिन दोस्तों वहाँ पर उन्हें ज़्यादा फ़ायदा नहीं हो पाता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि यहाँ पर आपका जो रिटर्न है वो बहुत ज़्यादा कम मिलता है। अगर हम post office M I S scheme की बात करें तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से लेकर छः फीसदी ब्याज दर मिलती है और यहाँ पर आप मैक्सिमम साढ़े चार लाख रुपए तक निवेश कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों Mutual Funds scheme के अंदर SWP प्लान में आप अपनी मर्जी के हिसाब से जितना पैसा चाहें यहाँ पर निवेश कर सकते हैं और यहाँ पर रिटर्न भी आपको किसी भी स्कीम से ज़्यादा देखने के लिए मिलता है। तो आज हम आपके लिए idfc की एक ऐसी ही बेहतरीन स्कीम लेकर आए हैं जिसमें आप निवेश के साथ साथ टैक्स का बेनिफिट भी हासिल कर सकते हैं और अपने लिए हर महीने एक इनकम भी शुरू कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं इस बेहतरीन स्कीम के बारे में, उसके बाद हम इसे कैलकुलेट करके समझेंगे। उससे पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारी इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। दोस्तों रिटर्न किसी भी स्कीम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है। अगर हम इस स्कीम के रिटर्न की बात करें ऑल टाइम की, तो स्कीम ने करीब 17.93% का रिटर्न दिया है। पिछले पाँच साल की बात करें तो स्कीम का रिटर्न 14.70% का है। पिछले तीन साल की बात करें तो स्कीम ने 26.47% का रिटर्न दिया है। एक साल की बात की जाए तो स्कीम का रिटर्न 11.18% का है और दोस्तों एक महीने की बात करें तो स्कीम ने 4.39% का रिटर्न दिया है। दोस्तों Mutual Funds की ये बेहतरीन स्कीम है और नाम है IDFC tax advantage E L S direct plan growth. दोस्तों Mutual Funds की ये ई एल एस कैटेगरी की स्कीम है और यहाँ पर इसका लॉक इन पीरियड तीन साल का है और इसके अंदर आप टैक्स का बेनिफिट भी हासिल कर सकते हैं। जबकि ऑल टाइम के रिटर्न की बात करें तो यहाँ पर शानदार है करीब 18% का। अगर हम दोस्तों बात करें कि यहाँ पर आपको कैसे हर महीने की इनकम शुरू करनी है तो दोस्तों Mutual Funds के अंदर आपको एक ऑप्शन मिलता है SWP प्लान, यानी कि सिस्टमैटिक विड्रॉवल प्लान। इसके अंदर आप एक बार लमसम पैसे निवेश करके अपने लिए एक इनकम शुरू कर सकते हैं। अगर हम बात करें कि ये स्कीम काम कैसे करती है तो दोस्तों इस स्कीम के अंदर जैसे आपने एक बार साढ़े नौ लाख रुपए का निवेश किया और आपको यहाँ पर एक महीने के अंदर आपके साढ़े नौ लाख रुपए पर इनकम हुई करीब छः हज़ार रुपये की, तो उसी में से ही आपको हर महीने जो इनकम आपने सेट की है चार हज़ार नौ सौ रुपये की, वो आपके बैंक खाते में हासिल हो जाएगी और जो बाकी के पैसे होंगे वो आपके साढ़े नौ लाख रुपए में ऐड हो जाएंगे। इससे होगा ये कि यहाँ पर हर महीने की इनकम भी होती रहेगी और आपके जो पैसे हैं वो भी यहाँ पर बढ़ते रहेंगे। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर स्कीम की रेटिंग की तो शानदार है फोर और स्कीम का फंड साइज है तीन हज़ार छः सौ बानवे करोड़ रुपए।
यानी इतने पैसे लोगों ने इस म्यूचुअल फंड स्कीम के अंदर निवेश किए हुए हैं। अगर हम एनएवी की बात करें यानी नेट एसेट वैल्यू की, तो यह है वन हंड्रेड टेन रुपीज़ सेवनटीन पैसे का। दोस्तों म्यूचुअल फंड्स का एनएवी होता है यूनिट प्राइस। जो भी पैसे आप लमसम इसके अंदर निवेश करेंगे और जो भी एनएवी का प्राइस होगा उसके हिसाब से ही आपको यूनिट अलॉट की जाएंगी। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर होल्डिंग की कि आपका जो पैसा है वो किन स्टॉकों के अंदर निवेश किया गया है, तो यहाँ पर टोटल 50 स्टॉक हैं। अगर हम बड़े स्टॉक की बात करें, मेन स्टॉक की, तो इसके अंदर ICICI bank, Infosys, State Bank of India, HDFC bank, Reliance industry, Tata Motors, Mahindra and Mahindra जो दोस्तों बेहतरीन कंपनी है, उनके अंदर आपका पैसा निवेश किया गया है। दोस्तों एक्सपेंस रेशियो पर भी नजर डालना काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों एक्सपेंस रेशियो होता है म्यूचुअल फंड्स का खर्चा। जो भी पैसे आप इसके अंदर लमसम निवेश करेंगे और जो भी एक्सपेंस रेशियो होगा उसमें से पहले एक्सपेंस रेशियो वाले पैसे काटे जाएंगे, यानी कि जो एक्सपेंस रेशियो है 0.75%, उसके बाद आपको करंट एनएवी के हिसाब से यूनिट अलॉट की जाती हैं। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर फंड मैनेजमेंट टीम की, तो इस फंड को मैनेज कर रहे हैं डेनिल 2016 से। दोस्तों किन स्टॉकों में पैसे को निवेश करना है और कब निकालना है, ये सब कुछ मैनेजमेंट टीम ही डिसाइड करती है। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर IDFC mutual fund house की, तो इंडिया में 9 नंबर पर रैंक है। कंपनी के पास जो एयूएम है यानी कि एसेट्स अंडर मैनेजमेंट, वो करीब 1,22,000 करोड़ रुपए का है। यानी इतने पैसे लोगों ने अलग-अलग स्कीमों के अंदर IDFC mutual fund house के साथ निवेश किए हुए हैं। अगर हम कंपनी स्टार्ट की बात करें तो ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ था 20 दिसंबर 1999 को। दोस्तों स्कीम का रिटर्न ऑल टाइम का काफ़ी शानदार है 17.93% का। लेकिन आने वाले टाइम में अगर आपको सिर्फ 16% एनुअली का भी रिटर्न मिलता है और आप इसके अंदर 9.5 लाख रुपए का निवेश करते हैं लमसम और अपने लिए इनकम शुरू करते हैं 4,900 रुपये की, तो यहाँ पर आपको ये पैसे कैसे मिलने वाले हैं हर महीने और आपके 9.5 लाख रुपए बढ़कर कैसे 4 करोड़ इक्यासी लाख रुपए तक हो सकते हैं, चलिए अब हम इसे एक बार कैलकुलेशन के साथ भी समझते हैं। दोस्तों ये हमारे पास म्यूचुअल फंड्स का SWP कैलकुलेटर यानी कि सिस्टमैटिक विड्रॉवल प्लान का कैलकुलेटर। इस स्कीम के अंदर अगर आप एक बार 9.5 लाख रुपए का निवेश करते हैं और अपने लिए हर महीने इनकम शुरू करते हैं 4,900 रुपए की, रिटर्न हमने एक्सपेक्ट किया है आने वाले टाइम में 16% का। इस पैसे को इस SWP प्लान के अंदर अगर आप निवेश करते हैं 5 साल के लिए, तो यहाँ पर दोस्तों 4,900 रुपये हर महीने के हिसाब से आपको 5 साल के अंदर 2,94,000 रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके 9.5 लाख रुपए बढ़कर 15,62,089 रुपये हो जाएंगे। इस पैसे को इस स्कीम के अंदर अगर आप निवेश करते हैं 10 साल के लिए, तो 4,900 रुपये हर महीने के हिसाब से आपको इसके अंदर 5,88,000 रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके 9.5 लाख रुपये बढ़कर 28,47,686 रुपये हो जाएंगे।
दोस्तों, इस पैसे को इस SWP प्लान के अंदर अगर आप निवेश करते हैं पंद्रह साल के लिए तो चार हज़ार नौ सौ रुपये हर महीने के हिसाब से आपको इसके अंदर आठ लाख बयासी हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके साढ़े नौ लाख रुपये बढ़कर पचपन लाख सैंतालीस हज़ार आठ सौ सतहत्तर रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इस पैसे को इस स्कीम के अंदर अगर आप बीस साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको यहाँ पर चार हज़ार नौ सौ रुपये हर महीने के हिसाब से ग्यारह लाख छिहत्तर हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके साढ़े नौ लाख रुपये बढ़कर एक करोड़ बारह लाख उन्नीस हज़ार दो सौ दो रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इस पैसे को इस म्यूचुअल फंड स्कीम के अंदर अगर आप निवेश करते हैं पच्चीस साल के लिए तो चार हज़ार नौ सौ रुपये हर महीने के हिसाब से आपको इसके अंदर चौदह लाख सत्तर हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके साढ़े नौ लाख रुपये बढ़कर दो करोड़ इकतीस लाख तीस हज़ार नौ सौ तेईस रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इस म्यूचुअल फंड स्कीम के अंदर अगर आप इस पैसे को तीस साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको यहाँ पर चार हज़ार नौ सौ रुपये हर महीने के हिसाब से सत्रह लाख चौंसठ हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके साढ़े नौ लाख रुपये बढ़कर चार करोड़ इक्यासी लाख उनचास हज़ार छः सौ छः रुपये हो जाएंगे। तो दोस्तों, म्यूचुअल फंड स्कीम के अंदर भी आप लमसम एक साथ पैसे निवेश करके हर महीने की इनकम शुरू कर सकते हैं और अपने पैसे को भी कई गुना तक बढ़ा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर आपके पैसे पर रिस्क होता है, तो इसलिए जब भी आप SWP प्लान में म्यूचुअल फंड्स के अंदर निवेश करें तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी सलाह ज़रूर ले लें। दोस्तों, इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।